Hello everyone, this is Babanapuri So, दोस्तों आज हम बात करेंगे 12 के चाप्ट No.7 That is Evolution के बारे में So, मैं वन शॉर्ट वीडियो बनारी मतलब जल्दी से कवर करने हैं इस चाप्टर को बहुत ही जल्दी से ताकि आप लोगों को जादा समय बंबादना हो लेकिन मैं सारे की सारे टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश करूँगी जल्दी से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो चाप्टर वर 7 का important topic है वो है Big Bang Theory तो जो चाप्टर है Evolution ही किस बारे में इस बारे में की Life का, Earth का जो origin था वो किस तरीके से हुआ कौन कौन से climatic conditions रही थी क्या-क्या changes आयते तो initially जो एक theory है जो support करती origin of universe, origin of Earth को वो कौन सी है उसको Big Bang Theory कहते तो यहां पर Big Bang Theory के इसाब से क्या हुआ था स्टार्टिंग बहुत ही बड़ी explosion से हुई थी देवाजा huge explosion जिसकी result में जो भी explosion हुआ था उसके result में क्या रहा बहुत जादा temperature अर्थ पर आया universe की formation होना start हो गया था hydrogen और helium दीरे-दीरे करके form हो रहे थे मतलब temperature पहले आया था उसकी बात चलकी in gases की formation हुई थी और ऐसा माना जाता है कि जो earth की formation का process है जो वहां पर दीरे-दीरे जो climatic conditions का change होने का process है वो कब start हो था 4.5 billion years back ठीक है मतलब temperature आने के बाद hydrogen और helium के आने के लगब 4.5 billion years के बाद earth की जो proper formation का process है वो start हुआ था along with this आप देखोगे water vapors methane, co2, ammonia यह सब चीज़े, यह सब गैसे यह सब substances हमारे atmosphere में अरड़ी available थे कब जब earth की formation हो चुकी थी और इन सभी molecules के आने के बाद जो sun से आने वाली ultra-volate radiations है वो radiations क्या करती थी water vapors पे यानि कि जो H2O water का molecule हमारे surrounding में present है उसके अपर act क्या करती थी as a result hydrogen or oxygen break होते थे क्योंकि hydrogen काफी hulka होता है, that is lighter तो बस scape कर जाता था तो यहां पर इस इन gases के बाद के आनको mention करना बहुत जरूरी है फिर क्या होगा यहां पर जो gases breakdown करेंगी इनहें के different composition से बादी CO2 है, water है या अलागला components की formation चला पर तो इसके बाद यहां पर theory दी लेए थी आपके यहां से आड़ी में बीच में point लिखा हुआ है, जिसमें sports responsible है new life की formation के लिए and it was called panspermia तो बस एक term आपको याद रखनी है panspermia का मकतब क्या होता है the process of formation of new life with the help of sports अब यहां पर जो spontaneous generation theory है, वो क्या कहती है इसके इसाब से जो life की formation हुई थी earth वो किस की मदद से हुई थी किन components की वज़े से हुई थी it was because of the decaying and rotting matter like straw, like mud, etc तो इन सब भी matters की presence की वज़े से new life की formation हुई थी और उसको कहाँ आता है spontaneous generation लेकिन कुछ समय बाद एक scientist आया जिनका नाम था Lewis Pascha है इनोंने दो flask लिए अले भी sterile किया हुए था proper तरीके से clean किया हुए था और इन flask में उनोंने killed yeast को रखा किसको? killed yeast को रखा तो जो 2 flask इनोंने यहां पर लेती सबसे पहला flask है इसको भी proper तरीके से clean किया था पहले वाले flask को इनोंने प्रॉपर तरीके से बंद कर दिया था कि वहया atmosphere के साथ इनके अंदर रहने वाले molecules का कोई भी contact ना रहे लेकिन जब दूसरे वाले flask के हम बाद करेंगे उसके अंदर थी killed yeast रखे वे थे but it was not covered यानि कि जो killed yeast इस flask के अंदर थे वो direct contact में थे with the atmospheric air और observe ये किया गए after some time कि यहां पर पहले वाले flask में किसी new life की formation नहीं हुई जब कि यहां पर कुछ ऐसे yeast थे जो की living थे यानि कि new life was observed तो एक बार बताओ जब फैला बोला जा रहा था कि भईया spontaneous generation का मतलब है dead or decaying rotting matter से new life की formation होती है तो वो तो इसमें भी होनी चाहिए रही नहीं हो रही है क्यों कि atmosphere से पूरा जो contact था खतम होगया था तो इसका मतलब यह है कि भईया atmosphere भी एक बहुत ही important role play करेगा new life की formation में ना कि बस ही decaying or rotting matter है वो ही new life में बदल चाहिए ठीक है theory of spontaneous generation was disapproved by Lewis Pasteur क्या उनका experiment था वो मैंने आपके सामने भी बताया अब हम आगे बढ़ रहे है Aubarin और Helen के बारे में Russia और England के scientists काफी बार पूछा जाता है Medical में भी innovation आ जाता है NEET में ठीक है अब इन्होंने क्या बोला था इन्होंने ये बोला कि हमारे अर्थ पर सबसे पहली जो form of life है वो कहां से आई थी वो आई थी pre-existing पहले से exist कर रहे non-living organic molecules यानि की RNA और protein से ठीक है ये first point इन्होंने दिया साथ के साथ इन्होंने ये बताया कि ये जो life की formation है it was preceded by chemical evolution यानि कि इन सब चीज़ों में एक और चीज़ बहुत important दी and it was chemical evolution तो एक तरीकी से chemical evolution के बारे में बताने वाले scientists हैं वो operant और हेल्डेंड तो chemical evolution के बारे में बताने वाले scientists कौन है operant और हेल्डेंड लेकिन इसका प्रूफ था जो प्रूफ था chemical evolution का वो किस ने दिया था वो SL Miller ने दिया था 1953 ठीक है SL Miller ने क्या किया था तो यहां पर जो सुंदर जो पिप्चेवारणी पहले से draw कर दी इसमें किया है देखो SL Miller ने उनके experimental proof के बारे में बात हो रही है किस चीज का प्रूफ chemical evolution का इन्होंने क्या का जैसी Aubryneur Henry ने बताया that life was preceded by chemical evolution तो उन्होंने एक बिल्कुल अपने ही laboratory में जो primitive earth है वैसी conditions को create करने की कोशिश की और उन्होंने 800 degree Celsius का temperature अपने जो laboratory में जो condition उन्होंने बनाई थी महां पर रखा ठीक है उन्होंने की experimental flask लिया था जिसमें इन electrodes को रखा गया अब question आपसे directly क्या पूछा जाएगा 1-1 mark के साब से नीकी picture बनागे लिखा दो पूछेंगे कि SL Miller का क्या experiment और क्या confusion निकला otherwise आपसे ही बोलेंगे मतब ABCD करके 4 questions पूछे रहेंगे अब वो questions क्या क्या हो सकते हैं सबसे पहले चीज किस तरीके की condition महाँ पर create की गई थी laboratory वे आप बताओगे primitive earth वाली condition थी जिसमें 800 degree Celsius का temperature लिया था फिर पूछेंगे वो कौन कौन सी gases हैं जिसको उन्होंने स्पैरिकल फ्लास्क मिलिया था तो अब बताओगे यहां पर कौन कौन सी है methane है, ammonia है, estuo और hydrogen तो फिर थर्ड कुछेंगे जो electrodes है इसका क्या इस्तेमाल था electrodes का उन्होंने क्या किया तो अब बताओगे sparkling करवाने के लिए spark को discharge करने के लिए उन्होंने electrodes को use किया था और इस spherical glass में इस spare में उन्होंने जब इन gases के सामने electrodes का use करके sparkling को introduce करवाया तो क्या conclusion निकला? वह यह भी तो पुछर के conclusion क्या था? तो आब बताओगे formation of amino acids क्या conclusion था? तो SL Miller ने primitive earth की conditions को अपने laboratory में बनाया जिसमें की उन्होंने 8080 celsius का temperature लिया था कुछ gases को लिया था एक spherical इसमें glass लिया फिर उसमें उन्होंने electrodes का इस्तेमाल करके sparking करवा दी फिर जो result उन्होंने लग वग एक हफते बाद observe किया वो क्या था? formation of amino acids ठीक है? तो जो version था यह पता चला कि जो life की formation हो रही है वो non living organic molecules से हो रही है और उसको उन्होंने क्या बहला? A biogenesis तो एक तरीके से S.L.Miller responsible है क्या देने के लिए A biogenesis ठीक है? और यह जो formation of life थी इसको observe किया जा रहा है environment कॉन से रहा हमें water नहीं जाने की aquatic environment में यह जादा अच्छे तरीके से observe की गेती ठीक है? तो यह हमने किस बारे में बात की है? यह हमने बात की है S.L.Miller के experiment के बारे में जो किस चीज के लिए था? chemical evolution को proof करने के लिए अब आगे बढ़ते है जो की evolution से related आप से पूची जा सकती है तो सबसे पहले तो three connotations of special theory अब वो special theory क्या है और उसके क्या connotations है जो theory है special theory है creation की वो क्या कहती है? three points इसके बारे में बात करने हूं वो three connotations है सबसे पहला point कि जो life जो species आप अभी observe कर रहे हो वो ऐसी ही थी starting से है ना? तो क्या यह बात सही है या नहीं? दूसरा point कि वही जो life है जो कि आजम देख रहे है वही चलो तो ठीक है कि वह ऐसी ही थी दूसरा कि उसमे कोई variations ही नहीं है और future में भी वह ऐसी ही रहेगी वो भी बात सही ही नहीं है वह life we see today जो आजम diversity देखते है we see today was created as such लेकिन क्या यह बात सही है? नहीं यह diversity the diversity was same as we see today the diversity was same as we see today and will remain same and will remain same in future और वो future में भी same रहेगी लेकिन यह बात तो बिलकुछ सही नहीं है variations आती रहती है तो यह बात भी गलत होगी और अर्थ के बारे में बोला गया है कि Earth is four thousand years old अर्थ कितना पुराला है? four thousand years old यह बात भी सही नहीं है तो जो three connotations special theory of creation के तीनों point को याद करने काफी बार मैंने यह question देख है तीन नम्बर है दो नम्बर में पूछ लिया जाता है अब बात करें कि एक ship था जिसका नाम है HMS Beagle जो Darwin है जो की evolution के respect में बहुत ही अच्छे बहुत ही famous जो एक scientist है जो रह चुके है इन्होंने जब travel किया था इन्होंने जब समुदरी आतर की थी सी वाइट की थी तो किस में बैटके की होगी वही HMS Beagle में उनके ship का नाम था जिक है और Darwin ने जब observe किया अलग-अलग continents में अलग-अलग islands चाके तो उन्होंने यह देखा कि जितनी भी organisms हैं अगर किसी specific population के बारे में बात की जाए पॉपुलेशन के हर एक व्यक्ति में एक ability है कि वो reproduce कर सके तो जब एक population का हर एक organism reproduce कर रहा है तो population क्यों constant है stable कैसे है तो उसे ही पता चला कि एक term है natural selection मतलब वो organisms जो reproductively healthy होते जो large number of progeny को produce करते हैं नेचर उनी को select करेगा तो natural selection की theory जो उसने दीखी वो किसके उपर वीषती reproductive fitness के उपर ठीक है इसी के साथ अब हम आगे पड़ेंगे तो एक और question पूछ दिया जाता है कि वो कॉनसे scientist है जिन्होंने Darwin को influence किया था और कैसे तो वो scientist है जिन्होंने Darwin को influence किया था वो है Thomas Malthus और कैसे influence किया था तो Thomas Malthus है उन्होंने एक essay लिखाता population के उपर Thomas Malthus ने एक essay लिखाता किसके उपर population के उपर तो इन्होंने यही बताया था कि वही किसी भी population में जो realism है वो बहुत जादा reproduce करते हैं तो जो population की growth है वो exponentially बढ़ती जारे बढ़ती जारी है ठीक है लेकिन फिल्फी वो stable हो जाती है ऐसा क्यों हो रहा है तो बाद में फटा चला कि भाईया competition होता है भाई same population में जिती के organism है सबका food save होगा mating save होगा यहीं कि sex के लिए food के लिए resources के लिए तो जब competition होगा तो जो superior है वो तो survive करेगा लेकिन inferior का क्या होगा वो eliminate हो जाएगा तो क्योंकि food resources होते हैं वो limited होते हैं food resources limited होते हैं जिस मुझे से competition होता है और जो superior progeny है वो survive करेगी जो reproductively healthy है वो survive करेगी और दूसरा eliminate हो जाएगा ठीक है तो Thomas Marthas जो ऐसे लिकाना population के उपर उससे जो Darwin है वो बहुत ज्यादा क्या होगे थे influence होगे थे तो यह question भी काफी बार आपसे पूछा गया है और पिशे सालती question papers में ठीक है अब हम बात करने है पैलेंटियोलोजी क्या होता है जो पैलेंटियोलोजी है उसका मतलब होता है study of fossils Study of fossils, देखो fawLS की study को पैलेंटियोलोजी कह बोला जा रहा है तो फिर जो fawzels के या जो evidence हमें 1975 उसको क्या बोलेंगे पैलेंकि जो पैलेंटियोलोजीकल evidence अब यह evidence यानि कि जो फोज़ल है कि रिमेल and वह जाते हैं अब यह किस तरीके से हमारे लिए जरूरी है तो आप भी बताएंगे कि यह पता लगाने के लिए, कि जो organism पहले exist किया करते थे, वो कितने समय पहले exist किया करते थे, और उनका जो structure हुआ करता था, वो कैसे हुआ था, तो एक तरह किसे ancestry को अगर हमें study करना है, तो हम किसका use करते हैं, उसके लिए fossils करते हैं, जिक है, अब इसी की basis पर जो organs है, उनको हम आपने दो categories में divide किया हुआ है, कौन-कौन सी, एक होते है, homologous organs, और एक होते है, analogous organs, homologous और analogous, अब देखें सरा इसमें किया basic difference है, जब भी आप homologous और analogous में differentiate करते हैं, तो generally question भी तो आपको सिर्फ example देदें कि पूछेंगे किस तरीके के organs को या evalation को recursion करेगा, तो जो homologous organs है, उसका मतलब है, यह organisms that have same structure, same structure and origin, वो organisms या वो organs जिन्दा structure same है और origin same है, लेकिन उनका जो function है, वो कैसा होगा, बड़ जो function होगे, वो different होगे, तो homologous organs ऐसी organs है, यह ऐसी organisms, हो homologous organs को possess करेंगे, जिन्में same structure and origin होता है, लेकिन जो उनका function होगा, वो अलग होगा, फिलकुर इसी का opposite होता है, analogous में function same होगा, लेकिन जो structure लेकिन जो structure और origin है और organs का वो अलग होता है but different structure and origin अब अगर इनके examples के बारे में हम बात करेंगे तो ओम अलबस का example है जो आपके NCRT में पे given है वो दे रखा है four limbs four limbs of bat, cheetah, man ठीक है तो यह इसके example आपको दे रखा है फिर इसके अलावा आपको जो एक्जाबर दे रखा है vertebrator का heart and brain दे रखा है vertebrator का heart and brain ठीक है along with this अगर plant में मैं homologous के example के बारे में बात करूंगी तो thorns and tendrils of bog and valia and cucurbita ठीक है thorns and tendrils of bog and valia bog and valia and cucurbita two quartertwo two smaller तो एक कया है किसको represent करदे क्या है बहday वह structure same है लेकिन function different लेकिन कैसे हमारा जो four limb है और जो cheetah का four limb है दोनों पा structure लीक जैसा है है ना लेकिन cheetah अलग तऔरिक से उसको यूज कर रहा यह हम अलग तरीके से बैट अलग तरिके से यूज कर रहा है यह विज्व कॉर्टेक्स है, औरिटरी कॉर्टेक्स है, सब भी वर्टिमेटर में जो ब्रेन की और्गनाइजेशन है, इस तरही किसे होगी, लेकिन उनकी फंक्शन से वो वैरी कर सकते हैं, चीक है, जैसे फिश्चिस की में बात कुल, तो ओस्मोराइगूरेशन का फंक्शन तो थोंज और टेंडरील्स दोनों ही एक ही चीज की मोडिफिकेशन है, स्ट्रक्चर दोनों का सेम है, है ना, लेकिन अगर यहां पर इन दोनों के फंक्शन देखे जाये तो वो बिल्कुल अलग-अलग हो गए, अब हम एनलोबस की बारे में बात करेंगे, फंक्शन सेम है वो सेम है, लेकिन स्ट्रक्टर अलग-अलग हो गया, इसने वो अनलोगस में आ गया, दूसरा देखे सकतो, विंग्स ओफ बैट, अब बटरफ्लाई अड बर्ड लितू, विंग्स ओफ बटरफ्लाई अड बर्ड तो इन दोनों का फंक्शन है जो काम है हो तो सेम है, लेकि अनों ही फूड को स्टोर करने में काम कर रहे हैं, लेकिन जो sweet potato है, यह किसकी modification है, root की modification और जो potato है, वो किसकी modification है, stem की, तो इस तरहीं की structure दोनों के अलग हो गये, लेकिन functions को दोनों की same है, तो हमने इसको कौन सी category में ढाला रहा है, analogous, करेंग, अब आगे बर रहें, तो वह आप समझ सकते हैं इसको अब इसमें क्या बताया गया है इन्होंने ये बताया कि 1850 जब तक कोई भी इंडस्ट्री नहीं आई थी 1850 तक जब इंडस्ट्रिलाइजेशन नहीं हुआ था यानि कि कब की बात हम कर रहे हैं क्फिद्धर्ण प्रीइंडस्ट्रीलाइजेशन टाइम की प्री इंडस्ट्रीलाइजेशन चाहि रहे हैं तो जब तक कोई इंडस्ट्रेलाइजेशन नहीं हुआ था ऑस समय क्या था एकदम आत्वातावर्ण बिल्कुर clean trees हुआ करते थे, trees के ओकर पूरा canopy होता है, बिल्कुर clean हुआ करता था, light color हुआ करता था, क्यों कोई pollution नहीं था, साफ सफाय थी एक दब, तो जब ऐसी environment होती है, जहां पर कोई pollution नहीं होता, तो lichen की growth बहुत जादा होती है, ठीक है, तो पहले ही हुआ करता था, प butterfly जैसे चोटी-चोटी से insect होते हैं, तो यह दो तरीकी के moth होते है, light और dark, light wing और dark wing, इसको आप wind भी कह सकते हो, ठीक हो और कहीं जगा पर इसको आप black moth भी कह देते हैं, वैसे light और dark होते है, तो गई, जिस तम्हें पूरा atmosphere बिल्कुर light color का होगा, अगर उसी background में, same background में, light color की moth बैठे होए होंगे, तो शिकारी है, जो प्रोडेटर है, वो तो आसानी से देख नहीं भाएंगे, क्यों? मालें जी, वाइट बोर्ड है, मैं वाइटी मारकर से इसके उपर लिखो, तो हमें दिखे ना नहीं दंसे, तो इसलिए, जो light color वाले, light wing वाले moth है, जब व इनकी population कम होगी, ठीक होगी, इनकी population decrease होगी, है ना, लेकिन सभी का दिन आता है, तो इनका भी दिन आया, हो आयू, कि जब 1920 में industrialization हो चुका था, काफी जादा industries developed हो चुकी थी, तो मैं एक तरीक से कह सकते हो, industries developed होने के बाद, post-industrialization जो हो चुकी थी, industries already developed हो चुकी थी, तब स्मोग हमारे atmosphere में होते हैं, उन्होंने सारे tree trunk को, canopies को, branch को polluted कर दिया, जिस वजह से वो गंदे, यानि कि dark color की appear होने लगे, है ना, तो क्या हुआ, जो dark wing वाले muts थे, उन्होंने same background में अपने आपको hide कर लिया, लेकिन जो light wing वाले muts थे, यानि कि wide wing, अब उनकी population क्या हो क्यों होगी decrease होगी, क्यों होगी decrease होगी, क्यों होगी decrease होगी, क्यों होगी, इतना गंदा background है, black or dark background है, उसमें वो white color के जो मौत है, वो predators को अलग से ही नजर आ जाते थे, है ना, तो predators में इस बर क्या किया, light wing वाले moth के ओपर attack करना शुरू कर दिया, as a result, उनकी population देरे-दे क्यों होने लगी, है ना, लेकिन इस सब कहां पर हो रहा है था, इस सब अर्बन जो urbanization यानि कि ऐसे अरिया जहां पर शहर लियारीगी, बहुत जादा technology has developed हो चुके है, ऐसे अरिया में जादा हो रहा था, जो rural areas ते जह गाउं अगर थे इतनी industries नहीं बनी थी, महां पर अभी को उस pigment को synthesize करना start किया, जो कि dark wing वाले मौत के अंदर थी, और वो कौन सी pigment थी, उसको melanin कहते है, कौन सी pigment है, melanin, तो जो topic हम discuss कर रहे है, industrial, industrial melanization, है ना, तो melanin industrialization भी इसको कहीं बार कहा जाता है, तो इसमें क्या हो रहा था, जो dark wing वाले मौत के पास melanin pigment थी, उस वज़े से व जो अपने आपको नेचर के हिसाब से adjust करेगा, वो easily क्या करेगा, survive कर सकता है, तो ठीके, इसमें क्या हो था, melanin pigment को light wing वाले मौत क्या किया, adjust कर लिया, या फिर बोल सकते है, synthesize करना start कर जेए, तो nature ने उने select कर लिया, अगर scientific name के बारे में बात करेंगे, white यानिकी light wing वाले म ये किसके लिए carbon era, ये है एन I.A.R., ये किसके लिए dark wing वाले मौत के लिए, चीक है, लेकिन जो यहां पर distant virtual area की बात हो रही है, है ना, जो ये light wing वाले मौत है इसको कहते है, टिपिका, क्या कहते है, टिपिका, तो ये आपने यहां पर देख लिया, light wing वाले मौत, distant virtual area, अब हम अगरे topic की तरफ चल रहे हैं वजिस anthropogenic actions anthropogenic का मतलब क्या होता है कि life में जो origin होता जा रहा है new organisms का या वो जो organism है वो किस तरीकी से पने आपको adapt कर रहे हैं उनकी उस ability में human का क्या role है ना तो anthropogenic action का मतलब क्या है किस तरीके से इंसान यानि की human responsible है for the evolution of other organism anthropogenic actions के बारे में बात कर रहे हैं इसका एक सबसे अच्छा example आप ले सकते है excessive use of pesticides ठीक है अब pesticides को हमने क्यों use किया था ताकि अब अपनी crop को अपनी खेकी को कीड़े बकौरों से इंसेक्ट से या पैस्ट से बचा सके तो हमने यूज करना शुरू किया डीडीट का तो जो फार्मर्स है वो डीडीट को क्या करते स्प्रे कर देते पूरी क्रॉप पे ताकि वो इंसेक्ट और जो भी चोटी मोटी केड़े में उनसे अपनी प्रॉफ को बचा सके तो इनिशेली क्या हुआ मार लीडीट को स्प्रे किया टोटल टैन इंसेक्ट थी ठीक है अब इन दस में से सेवन इंसेक्ट मर्वे तीन ऐसे हैं जो की सर्वाइव करनें क्यों वह या हो सकता है इन इंसेक्ट के अंदर किसी रीजन से क्या हो एक ऐसा जिसने उनको डिडीटी की प्रेजन से भी सर्वाइव करने की अब क्या हो रहा है अब यह जो तीन इंसेक्ट बचे थे जब वो रिप्रोड्यूस करेंगे तो उनकी रिप्रोड्यूस करने पर जो निउव प्रॉजन ही उसके अंदर भी कौन सा फीचर होगा रिजिस्टें इनसानों की वज़े से हुआ, एक्सेसिव उफ डिडीटी से ही हुआ कि उनके अंदर क्या हो गया? एविशन हो गया, उनके अंदर इस तरीके के इंसेक्ट की फोर्मेशन होने लगी जिसके अंदर डिडीटी से रिसिस्टेंस था तो यह बहुत अच्छा एग्जांपल है यह जरूनका यूस करते हैं एंटिबायोटिक्स के लिए तो resistance to antibiotics भी आप यहां पर एक एक्जामपल में डाल सकते हैं Resistance बहुत जरूरी है शुक्त जरूरी है एंथ्रोपोजेनिक action रहे अब बात करें एक साइंटेस्स है जिनका नाम है लेमाग, अब लेमाग ने क्या बोला था? उन्होंने यह कहा तो ही है जो थियोरी ऑफ यूज और डिस्यूज है, इसका मुतलब क्या है? थियोरी ऑफ यूज और डिस्यूज कि जिस और गन का जिस बॉड़ी के पार्ट का हम कि जादा यूज करते हैं वह आगे चलके इबॉल होता है यानि कि उसके अंदर पॉस्टिव चेंज आते रहते हैं लेकिन अगर आम अगर आपनी बॉड़ी के किसी पार्ट का इस्तमाल नहीं करते हैं तो वह दिने दिने क्या हो जाता है? डिजनरेट हो जाता है अब इसको टो फिरह को माаки कीसा बंब इसके खिजांपल कुंण फॉर्ज करते हैं कि इसको प्रीं में जिराफ का जाता है लेकिने वे इसको बेंगिना करते थे हैं ना जिसे गाहिया भैस चड़ती है लेकिन एक समय ऐसा है कि जो फूर की स्कासटी होगी खाने की कमी आगई तो वट देट उन्होंने अपनी जो नेक है उसको जो बड़े बड़े पेर होते हैं आपर लीज होती है लीज को प्लत करने के लिए उपर करना शुरू क तो ओवर लॉग पीरिड ऑफ टाइम जब बार बार जिराफ अपनी गर्दन को उपर करके लीज को तोड़ा करते थे तो क्या हो उसके बार मालो 10, 20, 50, 40 जितने में जनरेशन है उसके बार जो नियू जिराफ आया जो प्लोजन ही आई उसके अंदर जो नेक हुआ करती थी भी एलोमेटर थी तो इन्होंने जो एक्जाम्पल देया था? यू उसके जिराफ की जिराफ कमें दिया था? और इन्होंने तो यह आपर बात कर लिए है इसके बारे में लेमाक के बारे में जिनों ने क्या दिया था लेमाक ने क्या दिया था theory of use and disuse और अब को इस समझ रहागा इसके बाद हम बात करेंगी कि जो अलग-अलग scientist है उनके जो views है रहा हो बहुत differ करते एक दूसरे से जैसे कि मैं अब दो अलग-अलग scientist के बारे में बात कर रहा हूं एक तो हो है Darwin और दूसरे है तो जो humility values है उनके क्या views थे और Darwin के क्या views थे evolution के बारे में तो इस जो de-veries है वो काम कर रहे थे अपना experiment कर रहे थे plant पे which is evening prime rose है ना तो जिसके में वो अपना experiment perform कर रहे थे evolution जो evolution हो रहा है वो किस वज़े से हो रहा है variation की वज़े से चबके d-veries ने क्या बोला mutation causes evolution ठेक है Darwin ने कहा कि जो variation है वो small और directional होती है ना variations are small and directional directional का मतलब क्या हो गया कि parents से ही next generation है वह तक जाएं लेकिन जो d-veries थे उन्होंने क्या कहा था उन्होंने कहा था कि जो mutation होती है वो random होती है mutation क्या होती है वो random होती है और direction less होती है random and direction less कोई specific direction नहीं होती ठीक ना भई अब उसके बाद उन्होंने क्या बोला Darwin ने यह कहा था कि जो variation है वो तो evolution करवा रही है और variation कैसा है small or direction है है ना जबके d-veries में क्या का मुटेशन कैसी है, रेक्टम और डिरेक्शन लेस है, अगला मांट इन्होंने बोला कि evolution is gradual process, evolution कैसा process है, gradual process है मतलब अराम अराम से होता है और लंबर समय लेके होता है, लेकिन डियारी इस देखा आता, saltation, saltation का मतलब है single step large mutation, single step large mutation, इन्होंने का कि A की बारे में इतनी बड़ी यादी, तवरी mutation आ ला थी भाई, कि new species की formation हो चाती है, which leads to speciation, speciation का मतलब क्या है, the process of formation of new species, तो ये इन दोनों scientist की views में difference है, अना, थिप, इन दाग्वी के साब से evolution कौन कर रहाता है, variation, और d various के साब से evolution कौन कर रहा था, mutation, चाहिए बड़ी, तो इन दोनों के views किस तरीके से इक दूसे से differ करते ही हमने पढ़ लिया है, अब जो हमारा अगला topic है कौन सा होगा, hardy and winbox equilibrium, तो जो hardy winbox का equilibrium है, इन्होंने कहा क्या था, इनका equilibrium है, वो यह कहता है, कि जो allele की या जो gene की frequency होती है, किसी भी एक gene pool में यानि कि किसी भी एक population में, वो generation after generation constant रहती है, और इसका जो sum रहेगा, जो sum total होता है allelic frequency का, वो किसके बरावर होता है, one, तो sum होता है allelic frequency का, वो किसके बरावर है, one के बरावर है, और इन्होंने एक equation piece में दीती, which is, p square plus 2p q plus q square is equal to one, यहाँ पर p क्या रहा है, यह allelic a को represent कर रहा है, है ना, और यहाँ पर, जब यह a को represent करेगा, तो small a को represent करेगा, ठीक है, तो allelic frequency, capital a, capital a के लिए हमने बोला, तो p square हो गई, small a, small a के लिए बोलेंगे, तो q square हो जाएगी, right, तो medical में पूचा जाता है, capital a, small a को किससे represent किया जाता है, तो बच्चे क्या कर देते है, p q, गलात है बई, क्यों, क्योंकि अगर आप, जो हार्दी विन्वागिन की equation को द कि किसी भी एक population में जो gene frequency या allelic frequency होती है, वो constant रहती है, generation after generation, ठीक है, and the sum total of all the alleles, कितना होता है, 1 के बराबर होता है, तो उन्होंने साथ-साथ एक expression दियाता है, equation दीती, तो उस equation को अगर देखा जाए, तो p square plus 2p q plus q square equals to 1, यह किसको represent कर रही है, यह इस allel को और q, दूसरे और हिट्रोसायतास condition को represent करता है, 2p q, ठीक है, लेकिन क्या ऐसा actual में possible है, कोई ऐसे driving force भी तो होगी, जो कि hardy windbuck के equilibrium को disturb करती होगी, कोई factors भी तो होगी, तो बिलकुर कुछ factors नहां पर है, जो hardy windbuck के equilibrium को disturb करते है, जैसे कि natural selection हो गया, ठीक है, पर natural selection hardy windbuck के equilibrium को disturb कर सकता है variation या फिर recombination हो गया, recombination से भी क्या होगा, new characters आएंगे, ठीक है, तो जो frequency पहले थी, अब वो नहीं रही कि change हो जाएगी, right, फिर इसके बार gene flow या gene migration आप यहापर पढ़ सकते हो, gene flow या gene migration, जब भी कोई organism या को individual एक population को छोड़ के दूसरी population में जाता है, है ना, तो वो gene migration ह अब यह process continuously काफी समय तर चलता रहे है, it will be called gene flow, छेक है, इसके बाद genetic drift भी होता है, genetic drift भी एक बहुत ही important factor है, जो की gene या फिर अलही की frequency को disrupt कर सकता है, अब genetic drift क्या है, medical के लिए क्वेशन आते है, कौन सी population में होगा, यह विशन small population में होता है, है नो, और genetic drift का मतलब क्या है, sudden changes, जब भी किसी एक population में sudden changes आते हैं, और उससे क्या होए, new population की formation हो जाएगी, so the original drifted population, जो original drifted population होती है, उसको तो हम क्या कहते है, founder कहते है, और जो इसका effect होता है, और उसको हम क्या बोलेंगे, founder's effect, इसके effect को क्या बोलेंगे, founder's effect, यह आपको याद रख रख रहे हैं, आपे founder's effect, तो genetic drift का मतलब क्या है, sudden changes within a population that leads to formation of a new species, ठीक है, अब यहाँ पर क्या होगा, जो original drifted population होगी, उसको founder कहते हैं, और उसके effect को क्या कहते है, founder's effect, so this is Hardy-Wilbuck equilibrium, है ना, ऐसे तो काफी जागा questions भी पूचे जा सकते हैं, medical में, इसके basis पर, लेकिन मैं जल्दी से chapter कवर करना च पर, ताकि उसके numericals भी हम cover कर सके, नीग के साब से, ठीक है बई, तो चलिए अब हम आगे बढ़ते है, natural selection की उपर, इस तरीके से natural selection, हमारी एक population में, traits को affect कर सकते हैं, है ना, तुई जो natural selection है, यह तीन तरीकी से traits को affect करीगी, अब वो कौन-कौन से तीन तरीके हैं, तो फटा stabilizing, directional and disruptive, अब यह क्या है, मैंने किस चीज को represent किया है, मानिजे मैं ग्राफ मना के दिखा रहे हूं, किसी भी एक population में जो character है, उसको represent किया जा, ठीक है, यह भी कोई graph है, जिसमें हमने किसी एक character को represent किया, अब यह तीन तरीके से express किया जा सकता है, कैसे, सबसे पहले किसी भी population में अगर mean character को favor किया जाता है, if more individuals acquire mean character in the population, तो उस population को on stabilizing population कहेंगे, कैसे, अब आप मानलो किसी भी एक population में, height के बारे में बात कर लेते हैं, 4 feet के लोग है, 5 और 6, ठीक है, लेकिस सबसे ज़्यादा मिलने वाले जो organisms है, जो individuals है, they acquire mean character, 5 feet के लोग सबसे ज़्यादा मिलेंग तो इस तरीकता graph के आप पीक में बनेगा, peak, तो यहाँपर जो होगी, high peak होगी यहाँपर, इस तरीके से, तो यह क्या ही vision कर रहे हैं, कि भया, यह जो population है, इसके mean character को favor किया जा रहे है, लेकिन अगर में बनों सिब 4 feet के लोग ही सबसे ज़्यादा मिल रहे है, यह तोड़ा ब्लंड हो गया, इसका मतलब किया, peak इतनी साथा शार्प नहीं है, mean character को favor नहीं कर रहे, other than mean character को favor किया जा रहे है, तो mean character के अलावा या तो 4 foot हो सकता है, चार foot हो सकता है, मैंने अगर 4 foot बोल दिया, तो इसका मतलब ही किस तरीके का graph हो गया, यह हो गया, directional, सबसे पहला क्या stabilizing, ठीक है, लेकिन आपर एक और condition हो सकते है, third condition, जिसमें क्या होगा, कि mean character के अलावा जो दोनों peripheral values है, किनारे बादे, 4 feet और 6 feet, अगर इन दोनों ही values को favor किया जा रहा है, उस population में, तो इस तरीके का graph होगा, it will be called disruptive, तो किस तरीके का graph बन गया, यह है disruptive, तो जब भी किसी भी एक population में natural selection operate करता है, तो वो किस तरीके से operate करेगा, तीन तरीके से, एक होता है stabilizing, then direction and then destructive, mean character, more individuals acquire mean character, यहाँ पर more individuals acquire other than mean character, कोई भी, यहाँ पर peripheral values याफिर extreme values को favor किया जाता है, correct, तो यह हमने complete कर लिया natural selection, तो जो मारा next topic है, वो है adaptive radiation, तो adaptive radiation क्या है और किसने दिया था, तो जो Darwin है, उन्होंने एक बहुत interesting topic को explain किया था, which is adaptive radiation, तो जो adaptive radiation है, क्या है, और कौन से island पर observed किया गया था, तो जब Darwin अपनी sea voyage, यारी की, समुद्री यात्रा कर रहे थे, तो उस तरान उन्होंने, मतलब हो जब वह पर गए, वह पर गए तो उन्होंने देखा, वह दो ब्लैक स्मॉल बच्वाज, वह चोटी-चोटी ब्लैक की बच्वाज थी, और उनका जो स्टार्टिंग में जो उनका habitat रहा होगा उस island में, वह कैसा था, वह सब sea rating थी, है ना, तो इनिशल जो ओरिजन था, उन् जिस हाबटेट में उनको खाने के लिए जो चीज मिली उन्होंने वही चीज खाना शुरू कर दिया तो इसका मतलब यह हुआ उनकी जो भीक थी पहले वो सीर एटर हुआ करते थे लेकिन आगर मामों किसी दूसरी जगा पर चले गए मां पर उनको फ्लेश मिला इंसेक्ट मिल इसके बाद करेंगे तो जो फूसी बाद की बढ़ अचा एक्जांपल आडब करेंगे तो उसके अलाबाव और एक और एक जांपल की हम बात करेंगे तो जो Australian marsupials है वो भी बहुत ही एक अच्छा एक्जामपल है Adaptive Radiation कर क्योंकि जो Australian marsupials है वो भी उसी Australia में रहते ही अपने आपको evolve करते हैं और somehow they develop themselves according to the placental mammals है ना जो Australian mammals है या जो placental mammals है वो अपने आपको evolution के दोरान बहुत सारे changes उनके अंदर आते हैं और वो exhibit करते हैं कुछ characters दूसरे organism से मिलते शुलते हैं ठीक है तो यहां पर एक example आपने सब्सक्राइब वॉल्फ का जो कि किस्ते रेजेंपल करते हैं Tasmanian wolf से है ना और ऐसा कहा जाता है कि जो adaptive radiation है अगर हम देखेंगे कि किसी एक जोग्राफिकल एलिया में गहुत सारे organisms एक साथ adaptive radiation को शोग कर रहे हैं तो it may be also called as convergent evolution ठीक है तो convergent evolution क्या है और divergent evolution क्या है जो analogous है A, C आप इसे याद कर सकते हो जो analogous organ या structures होंगे वो convergent evolution को शोग करेंगे और जो यहाँ पर आप बात कर रहे हो homologous structure या फिर organs की वो शोग करते है divergent evolution को diverge करना मतलब fell जाना मतलब सबका structure तो एक जासा था लेकिन सबके functions अलग अलग है जबकि convergent में क्या होता है सबका structure अलग अलग है ancestors common नहीं है आपर analogous convergent or homologous divergent हो गया अब अगर आगे बढ़ते हैं तो यह जो topics हमने डिसक्स किए इसके लाबा जो बहुत important topics है इस chapter के वह कौन-कौन से हो सकते हैं इसमें ना आपकी book में चार्ट गिवन है और उसमें एक diagram है archiopteryx का आपको वह यादतने कि जो archiopteryx है वह एक ऐसा living fossil है फिर वह एक ऐसा example है जो कि birds और किसके बीच में reptiles की बीच में connecting link होते हैं तो archiopteryx क्या है archiopteryx birds और reptiles की बीच में connecting link है birds और reptiles की बीच में connecting link होता है है ना तो ऐसा ख्यास के अंदर उसके अंदर wings भी होते हैं और tail भी होती है तो वह दोनों के features को represent कर रहा है इसलिए उसको क्या केते connecting link between birds and reptiles तो यहां पर वह क्या है connecting link between birds and reptiles यह आपको याद रतने और जब हम evolution के बारे में बात करते हैं different organism का तो ऐसा observe किया जाता है कि देन ब्रायोफाइज लाइकें टैड़ोफाइज प्लांस की जो कमेंश्मेंट है वह start हो गई थी और अब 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 350 मिलेन यह उसके बाद कुछ ऐसे fishes आने लगी जो की पानी में भी रह सती थी और कुछ समय के लिए बाहर आती थी जमीन पर फिर से वापस पानी में चल ज होई थी मतला वह fishes जिनको हम क्या कहते है लोब फिंज ऐसे fishes जो की पानी में भी रह करती थी और कुछ समय के लिए जमीन पर भी आ जाया करती थी वह लोब फिंज है कौनसे category के अंदर आते है वह से लोग केंट के अंदर आते है ठीक है ना अब यहाँ पर ही क्या है यह जो किसके ancestors of modern amphibians तो जो frog और salamander as modern amphibians है उनके ancestors कौन है उनके ancestors है लोग फिंज तो इसके बाद जो टेरिटोफाइट से giant ferns यह सब चीज़ा आके develop होने लगी फिर अगर reptiles के बारे में बात करेंगे तो trinosaurus rex trinosaurus rex यह कौन था यह एक बहुत ही बड़ा dinosaur था reptile था जो कि 20 feet था height में साथ ही साथ dagger जैसे zigzag shape जैसे उसके teeth हुआ करते थे चीक है तो यह बहुत अच्छा एक्जामपल है किसका trinosaurus rex किसका एक्जामपल है reptile था जो लबब 20 feet उचा हुआ करता था चीक है फिर उसके साथ ही अगर आप बात करोगे तो इसमें आप एक एक्जामपल ले सकते हो अगर मैं बात करूँ मैमल के बारे में तो जो सबसे प इनिशली सारे के सारे के सारे को भी कॉंटिनेंट था वो एक ही हुआ करता था उसको बहुन वाना आइलाइंड कहा करते थे लेकिन देर देरे क्या हुआ सदन चेंज़ आने लगे नौर्थ अमेरिका साथ अमेरिका में वह बढ़त रहते हैं लेकिन फिर भी कुछ मैमल्स ऐ पानी में रहते हैं तो यह अमने एवलेशन के बारे में कुछ पीचर कुछ इंपॉर्टन पॉइंट पड़े हैं जिसमें आपको सिग्निफिकेंस याद करनी है लोग फिंस की और श्रीव की सिग्निफिकेंस है कि वो मॉडर्न एपी विंस के अंसेस्टर है और श्रीव क्य तो अगर हम एवलेशन की बारे में बात करते हैं तो अब देखो कि बहुत सारे अलग अलग अर्ग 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 वोते होते हैं फाइनली जो हो मॉडर्न मैं उन्में डिवल्प होई थी राइट तो कब स्टार हो ऐसा माना जादा है 15 मिलियन अगो जो सबसे बेले किसके थे वह ड्रायोप्रिकसा के थे और रहामयपृतिकसा के यह जो और यह जो हैं अका स्टड़ी किया जाय तो प्ता है कि उडिविधिकस की जो बसक्राइब मला करते थे और रहाम ही डिवा नॉन नलएक है ढाना कि 2 इंडिविजोंस उसकी जो बॉडी है उनके उपर बहुत जादा है थैसे से भी हुआ करते थे और वह दोनों ही गोरिला की तरह चला करते थे ठीक है तो प्वेशन आपसे पुछाएगा 15 मिलियन एर्स अगो इवोल होने वाला जो यूमन था होगो निटा हो गयाने सबता तो आप बताएंगे अपतिकस और रामपतिकस दर लगबक तेंट वो फोल मिले निए इस एफ्रिकन ग्रास लैंड में यही कुछा जाएगा इस एफ्रिकन ग्रास लैंड में मिलने वाले फॉजल किसके थे तो वो अस्ट्रालोपतिसंस के थे ठीक है जबकि उससे पहले यहां पर यह जो फॉज बहुत जाएदा बंदरों की तिरह जुक्ते चला करते थे नाव थे स्टार्टेड वो के अपना है ठीक है और इनों ने थोड़ा सा जो ब्रेन वो डिवलाप होना स्टार्ट रोगता अप्रॉक्सिमेटी सिक्संडड़ सीसीं की ब्रेंट कपासिटी हुआ करती थी और इनो किसकी डिवल्प्मेंट होई होमोहबलस तो जो होमोहबलस है यह कौन है यह फर्स हुमन लाइख होमोनिड है और इनकी जो ब्रेंट किपासिटी है वह है 650-800 CC मतलब काफी सागा डिवल्प्मेंट का प्रसेजन आप स्टार्ट हो चुका था था ब्रें का जो केपासिटी हो यह बहुत नहीं खाया करते है इसका मतलब है यह भी लेगिटरियन हुआ करते थे भी फ्रूट को खाया करते थे टेकिया इनके भी फॉजल्स मिले थे तो इंकी गजादा नहीं थी लगबाग यह 4 फीट के ही हुआ करते तो और सीधे चला करते उसकी बार 1.5 अग हमने देक वो काफी जादा डिबलाब हो चुका था स्टोन के अलावा भी काफी जादा चीज़ों को as a weapon यूज किया गते थे और इनकी जो brain capacity है वो कितनी बढ़ चुकी है 900 CC इनको जावा मैं भी तो यहां पर हो गया ही हो गया जावा मैं साथ के साथ अगर हम बात करें यह जो निदर्ण हैं यह 1,400,000 अगो यह आये और इनके जो features यह है कि 1400 CC इनकी brain capacity है East and Central Asia में इनके जो fossils हैं उनको देखा गया और East African grassland में Australopatisans के fossils को देखा गया था बच्चे सब्सक्तर confused हो जाते हैं तो यहां पर African grassland की बात हो रहे है याद रखना East इस देखके confused नहीं होना है और इनके लिए Central Asia ठीक है साथ साथ इनका जो brain capacity 1400 CC इतना साथ बढ़ चुकी है brain capacity कि इन लोगों ने अपनी body को protect करने के लिए ड़ने के लिए heights को पत्ते बगेर या किसी भी close बगेर का यूस करना शुरू कर दिया था साथ इनके इनके इतनी भी अकल आ चुकी थी कि अगर कोई organism dead है तो उसकी body को हमें क्या करना दफनाना है और इसके बाद कौन आये था इसके बाद हो होमो सैपिन्स यानि की जो modern man है वो आ चुकी थे जो होमो सैपिन्स है उनके अंदर brain के बास्ति यादा ही रही लेग को सब्सक्राइब नहीं तो उनकी जो brain capacity 1400cc है उनकी जो brain capacity 1400cc है उनकी जो प्रोसेस है वो शुरू कर दिया था तो जो case वगएर होती ही free story case वगएर में आप देखोगे तो आठ जो banana उनके बाना भी इनकी इनकी बाद कर दिया था तो यह सब modern man के बारे में बात हो है जोगी 1400cc की brain capacity को possessed करते हैं साथ में होने जो agriculture है यह जितनी भी नई चीज़ें यह टेक्नोलोजीजें तो चीजों को दीरे दीरे evolve करना start कर दिया है So this is all about the human evolution and also the chapter number 7 which is evolution So I hope आपको यह समझ में आया हो अगर आपको कोई में doubts है आप comment कर सकते हैं and do not forget to like, share and subscribe Thank you